नमस्कार, संग्रहालय की ऑनलाइन प्रदर्शनी संग्रहालय में आपका स्वागत है। वैसे तो आपने देश में विभिन्न तरह के रथ आपने देखे होंगे, लेकिन यह रथ सन उन्नीस सौ पंचानवे में कर्नाटक के Udupi ज़िले से संकलित किया गया है। यह रथ स्थानीय स्तर पर उपलब्ध लकड़ी, बबूल, कटहल, बल्ली आदि से निर्मित है। यह इस रथ को बनाने के लिए खासकर Gudigar कारीगर जो कि इसको निर्मित करते हैं, वहाँ पर स्थानीय स्तर पर इसको बनाते हैं। इस रथ की यात्रा जो निकाली जाती है उसमें स्थानीय स्तर पर मंदिर के उत्सव के दौरान भगवान Ganesh और Shiva को स्थापित कर ग्रामवासियों के बीच में रथ को खींचा जाता है। रथ की जो यात्रा निकलती है गांव स्थानीय स्तर पर, उसमें भक्त पूरे शामिल होते हैं जो कि काफ़ी दूर दूर से इसमें आते हैं और रथ को खींचते हैं। साथ में भजन मंडलियाँ भी गांव से आती हैं जो भजन करते हुए भगवान का स्मरण करते हुए एक प्रोसेशन के रूप में पूरे विलेज में उस क्षेत्र में विजिट यात्रा करती हैं। इसका एक पीछे एक मकसद ये है कि हर भक्त मंदिर जाकर भगवान के रूबरू होना चाहता है, लेकिन इस बार भगवान क्या होता है, रथ में बैठ के खुद उनके पास आना चाहते हैं, उनके सुख दुख में सहभागी बनना चाहते हैं और उनके प्रॉब्लम को, उनकी समस्याओं को देखना चाहते हैं और आशीर्वाद देना चाहते हैं। इसके लिए ये भगवान के बीच में रथ के द्वारा ही उनको लाया जाता है और भक्त उसको लेके, भक्त रथ को खींचते हुए अपने उसको प्रोसेशन को निकालते हैं। इसके पीछे एक और भी कारण है। बोलते हैं कि अगर आप रथ को खींचें तो कम से कम सौ यज्ञ के बराबर आपको पुण्य का उसको लाभ मिलता है। और अगर आप किसी तरह की परेशानी में हैं तो उसका भगवान खुद उसका निराकरण करते हैं, ऐसा मान्यता है लोगों की। वैसे तो Udupi ज़िले में Krishna Math है और वहाँ मंदिरों में ये परंपरा रही है कि हर मंदिर का अपना रथ है जो कि उसी प्रोसेस में, उसी मंदिर के परिसर में ही घूमता है और भगवान के दर्शन लोगों को सामने से होते हैं। लेकिन ये ग्राम में जाके जो रथ घूमते हैं उसमें भगवान खुद जाते हैं गांव में कि इस रथ में खासकर जो पहिए काफ़ी बड़े चार पहिए हैं और पीछे साइड में और आगे साइड में, दोनों साइड में मगर के शेप में पिलर्स आगे बनाए हुए हैं जो कि एक फे-, फेस कर रहे हैं उसको, जो कि मुख, मुख खुला हुआ है जिसका। और रथ के चारों ओर उसमें बहुत सारी मूर्तियों का उत्कीर्ण किया गया है, जिससे ये पता चलता है कि उस क्षेत्र के कारीगरों की जो विशेषज्ञता किस चीज़ में ज़्यादा है वो उन्होंने मूर्तियों को उसमें उकेरा हुआ है। जब ये रथ निकलता है तो गांव के लोग पूरा इसको हाथ से खींचते हैं, किसी उससे वो नहीं करते, रस्सी बांध के इसको खींचा जाता है और लोग इसको अपने पूरे गांव में घुमाते हैं।
इस रथ की विशेषता तो यही है कि जिस तरह से मीनाक्षी टेम्पल में आप जाएंगे साउथ के, वहाँ भी मंदिर के परिसर में शिव जी और शिव और पार्वती का एक रथ वहाँ पर निकलता है, जिसमें कि पूरे लोग उसमें आसपास भजन गाते हुए उसको घूमते हैं, देखते हैं। उसी तरह का ये भगवान का भक्तों से मिलने का एक एक अनूठा प्रयोजन होता है, जिससे कि उनकी समस्याओं को वो खुद जाके रूबरू देखें और उनको आशीर्वाद दें। ये एक परंपरा पूरे दक्षिण भारत के मंदिरों में आपको देखने को मिलेगी। आप चाहे मैसूर जाएं, चाहे आप कर्नाटक के किसी और ज़िले में जाएं, चाहे आप चेन्नई जाएं, सभी जगह इस तरह के आप देखेंगे कि दक्षिण की में रथ का बड़ा महत्व है, परंपरा है। तो ये एक हमारा एक आयोजन था जिसको आपको रूबरू कराना था, इसके रथ के बारे में आपको जानकारी देना थी। Udupi ज़िले से जो संकलित है, इसका जो खासकर जो हमको लकड़ी को जिस लकड़ी से बनी हुई है उसका मेंटेनेंस करने के लिए हमको स्थानीय स्तर पर जो ऑयल है उसके द्वारा इसका कंजर्वेशन किया जाता है, जिससे कि इसमें कोई खराबी ना हो। इसके जो पहियों में जो, जो जोड़ा गया है और पहिए निकल ना जाए, उसमें एक लॉक के द्वारा, लकड़ी के द्वारा ही उसको, उसका लॉक लगाया गया है। लेकिन पहिए के जो पीसेस हैं उसमें लोहे की स्ट्रिप के द्वारा उसको लॉक किया गया है, बांधा गया है, जोड़ा गया है। ये रथ एक दक्षिण भारत से संकलित एक संग्रहालय में एक अनूठा रथ है और इसके बारे में इतना ही। फिर मिलेंगे, नमस्कार।